राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। पिछले वीडियो में मैंने आपको Growth Hormone के बारे में डिटेल्स में बताई है। तो जो बच्चे TGT की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, PGT की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, GIC देना चाह रहे हैं, या अभी यूनिवर्सिटी एग्जाम देने जा रहे हैं, UG का एग्ज़ाम देंगे या PG का एग्ज़ाम देंगे, या जो बच्चे बायोलॉजी से हैं वे बच्चे भी इसे देखें। जो बच्चे नर्सिंग में पढ़ रहे हैं, नर्सिंग वाले बच्चों के लिए भी ये आवश्यक है। शरीर रचना विज्ञान की एक टॉपिक के बारे में, एंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में पिछले वीडियो में बताया है, तो उसी को आगे बढ़ाते, उसी चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए कि anterior pituitary hormone, APH short में लिखा है, अग्र पीयूष हार्मोन, अग्र पीयूष हार्मोन, एंटेरियर पिट्यूटरी हार्मोन में अगर कोई एबनॉर्मेलिटीज हो जाए, असामान्यता हो जाए, तो उसके कारण क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं, आज हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। समझ गए मैं क्या कहना चाह रही हूँ? पिछले वीडियो में मैंने आपको अग्र पीयूष ग्रंथि के बारे में विस्तार से चर्चा किया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जा करके पहले उस वीडियो को देखें, तब आपको आगे वाली वीडियो समझ में आएगी। तो आज मैं आपको बता रही हूँ abnormalities of anterior pituitary hormone, अग्र पीयूष हार्मोन के असामान्यताएं, एबनॉर्मेलिटीज। नॉर्मेलिटीज तो वही होता है कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, नॉर्मल है, है ना। जैसे अभी अपने परिवार में सब कुछ स्मूथ चलता है, नॉर्मल है। लेकिन अगर परिवार का कोई भी सदस्य बीमार पड़ गया, एबनॉर्मल हो गया, पूरा वातावरण घर का खराब हो जाता है। अगर परिवार के सदस्य में से किसी का दिमाग हिल गया और झगड़ा करने लग गया, तो घर में कलह बढ़ गया, एबनॉर्मेलिटीज आ गई। परिवार के सदस्य में अगर किसी एक व्यक्ति को दुर्घटना हो गया, तो जो डेली रूटीन की लाइफ है वो डिस्टर्ब हो जाती है दुर्घटना होने से। तो आज मैं ये बता रही हूँ कि नॉर्मल क्या है, एबनॉर्मल क्या है। नॉर्मल जो आपका डेली रूटीन चल रहा है नॉर्मल है। एबनॉर्मल जो आपने डेली रूटीन से हटके जो काम कर रहे हो एबनॉर्मल है। एबनॉर्मल है या नहीं बताओ आप, यस और नो? यस। तो यहाँ पर क्या है, abnormalities of anterior pituitary hormone, अग्र पीयूष हार्मोन के क्या-क्या असामान्यताएं होती हैं। तो सबसे पहला काम जो असामान्यता है वो है कुशिंग सिंड्रोम का।
अब आप पूछोगे मैडम कुशिंग सिंड्रोम क्या है, तो ये एक बड़ा सा टॉपिक है जिसे मैं बाद में आपको बताऊंगी। कुशिंग सिंड्रोम इतना ही समझो, उसका चेहरा जो है सो मून फेस हो जाता है, गोल मटोल चेहरा हो जाता है, क्योंकि इससे जो हार्मोन निकलता है एंटीरियर पिट्यूटरी से, पिछले वीडियो में बताया था एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। तो कॉर्टिसोल की मात्रा या तो बढ़ जाएगी या घट जाएगी, इसके कारण बीमारियां हो जाती हैं। समझ गए बात को? तो कुशिंग सिंड्रोम में जो धड़ वाली पार्ट है या आपका पेट है बिल्कुल फूल जाएगा, मोटा हो जाएगा, हाथ पैर बिल्कुल पतले पतले रहेंगे, दुबले पतले रहेंगे, ठीक है। तो इसका हम बाद में डिटेल्स बताएंगे। तो आज मैंने आपको कुशिंग, इसके क्या लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं, एबनॉर्मेलिटीज क्या हो जाती है, अग्र पीयूष हार्मोन क्या है, क्यों होता है। तो सबसे पहले होता यह है कि जब अग्र पीयूष ग्रंथि में किसी प्रकार का कोई चोट हो जाता है, कोई ट्यूमर लग जा हो जाता है, कोई गांठें आ जाती हैं, तब गड़बड़ियां हो जाती हैं। क्योंकि अगर गांठ होगा तो या तो हार्मोन का स्रावन ही नहीं होगा या बहुत अधिक स्रावन होगा, या तो स्रावन ही नहीं होगा या बहुत अधिक स्रावन होगा, बहुत अधिक सिक्रेट होगा, हार्मोन बहुत अधिक निकलने लगेगा। तो एक क्या कारण है? कारण एक है कि पिट्यूटरी, अग्र पिट्यूटरी ग्लैंड से ग्लैंड पीयूष ग्रंथि, एंटेरियर पीयूष ग्रंथि में या पीयूष ग्रंथि के किसी भी पार्ट में या पूरे पीयूष ग्रंथि के पार्ट में ट्यूमर हो गया, चोट लग गई हो, कोई इस तरह का बीमारी हो गया हो, तब इनसे जो हार्मोन निकलता है या तो कम मात्रा में निकलेगा या बहुत अधिक मात्रा में निकलता है या निकलता ही नहीं। तो सबसे पहले इसके जो देखने को मिलता है कुशिंग सिंड्रोम, हिंदी वाली छात्राएं भी समझे, ये नहीं कहेंगे मैडम हिंदी नहीं पढ़ा रही है, मैडम हिंदी में ही बता रही है। कुशिंग का हिंदी कुशिंग होता है, सिंड्रोम होता है लक्षण, कुशिंग सिंड्रोम। कि जब बहुत सारे लक्षण एक साथ दिखाई देते हैं तो उसका नाम हो जाता है सिंड्रोम, अंग्रेजी में बोलते हैं या हिंदी में उसको लक्षण बोलते हैं, है ना। तो कुशिंग सिंड्रोम हो जाता है। दूसरा हाइपोपिट्यूटेरिज्म हो जाता है। हाइपोपिट्यूटेरिज्म मतलब पीयूष ग्रंथि से अल्प मात्रा में हार्मोन का स्रावन होना, पीयूष ग्रंथि से अल्प मात्रा में हार्मोन का हार्मोन का निकलना या स्रावण होना, समझ गए। फिर तो क्या होता है? एबनॉर्मेलिटीज इन Growth Hormone, वृद्धि हार्मोन में कई प्रकार की असामान्यताएं हो जाती हैं। असामान्यता वृद्धि हार्मोन क्यों? या तो ज़्यादा निकलेगा वृद्धि हार्मोन या कम निकलेगा। और प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी, दूध का स्रावन कम होने लगता है। प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी क्या क्या हो जाता है? कुशिंग सिंड्रोम, हाइपोपिट्यूटरिज्म, प्रोलैक्टिन और एबनॉर्मेलिटीज इन Growth Hormone. अब इसको रटने के तरीका मैं आपको बता देती हूँ। सी से याद कर लो, पहला अक्षर लिया सी, दूसरा लिया एच, तीसरा इसको एबनॉर्मेलिटीज ऊपर लाइन में ले लो, है ना, ए, और चौथा हो गया प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी, चाप। अगर पिट्यूटरी हार्मोन के हार्मोन में किसी प्रकार का कोई एबनॉर्मेलिटीज हो जाता है तो चाप उत्पन्न हो जाता है, चाप, प्रेशर। चा से सी से क्या हो गया? कुशिंग सिंड्रोम। एच से क्या हो गया? हाइपोपिट्यूटरिज्म। ए से क्या हो गया? एबनॉर्मेलिटीज इन Growth Hormone. और पी से क्या हो गया? प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी। याद हो गया आपको? ये अक्सर एग्जाम में आता है कि अ-, अग्र पीयूष ग्रंथि में अगर कोई गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है तो उससे कौन-कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं, इन लक्षणों का चर्चा कीजिए। तो क्या है ये, आज मैं इतना ही बताऊंगी इस, इस, इस वीडियो में, ताकि आपको पूरा याद हो जाए, है ना। क्या होता है कुशिंग सिंड्रोम, second hypopituitarism, third abnormalities in Growth Hormone, fourth होगा प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी। कुशिंग सिंड्रोम अभी मैंने आपको बताया, डिटेल्स मैं बाद में बताऊंगी। इतना ही समझो कि जो ट्रंक वाला पार्ट होता है, पेट वाला पार्ट हो जाता है, बहुत मोटा हो जाता है, फैट का डिपोजिशन ज़्यादा हो जाता है, एडिपोज टिश्यू ज़्यादा सक्रिय हो जाता है, और पेट में सबसे पहले मोटापा बढ़ता है तो हमारा पेट में बढ़ता है, आप देखते होंगे सबसे पहले मोटापा पेट में बढ़ता है, फिर गाल में बढ़ता है। तो जो कुशिंग सिंड्रोम है उसका चेहरा मून फेस हो जाता है, चंद्रमा की तरह गोल हो जाता है चेहरा। क्यों? कि चारों तरफ ये जो चेहरे के गाल की तरफ है ना, यहाँ पर भी एडिपोज टिश्यू मतलब कि वसा का जमा हो जाता है। तो जब वसा का जमा होगा वहां पर क्या होगा, मोटापा आएगा, तो चेहरा जो है गोल मटोल चंदा की तरह दिखने लगता है, ऐसे गोल गोल दिखता है चंद्रमा की तरह चेहरा, ठीक है। और हाथ और पैर जो, पैर जो होते हैं ये पतले पतले होते हैं, और पेट जो होता है एकदम से हांडी की तरह निकल जाता है, हांडी से भी बा-, एकदम बिल्कुल तसलाता टाइप का, भगवान टाइप का बाहर निकला हुआ रहता है, है ना। ये इसका मेन लक्षण है। आगे और बताऊंगी, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है इस स्थिति में, और आपके सोडियम की मात्रा हाइपरनेट्रीमिया जिसको कहते हैं वो हो जाता है। जब सोडियम की मात्रा बढ़ेगी, पोटेशियम की मात्रा कम हो जाएगी, तो पोटेशियम की शरीर में कमी हो जाती है। कई सारे लक्षण हैं कुशिंग सिंड्रोम के, वो मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगी। आज मैं इतना ही बताती हूँ कि पिट्यूटरी ग्लैंड में अगर कोई ट्यूमर हो जाता है, कोई घाव हो जाता है, किसी प्रकार की चोट लग जाती है, तो चाप वाली स्थिति उत्पन्न हो जाती है। सी से कुशिंग सिंड्रोम, एच से हाइपोथायराइडिज्म, ए से एबनॉर्मलिटीज इन Growth Hormone और चौथा प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी, दूध का स्रावन कम होना। आप देखते हो कि जब माता गर्भवती होती है, स्त्री गर्भवती होती है, तो उसके नौ माह पूरे होते होते शिशु जन्म से पूर्व परमपिता परमेश्वर ने माता के स्तनों में दूध भर दिया है ताकि नवजात शिशु का पोषण हो सके। तो ये प्रोलैक्टिन डेफिशिएंसी, तब इस हार्मोन की कमी के कारण दूध का स्रावन कम हो जाता है धात्री माता में। तो ये आपको समझ में आ गया। आज जो मैंने आपको डिटेल्स बताई है abnormalities in of APH, anterior pituitary hormone. चलिए, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ। तब तक दो जाने की इजाज़त, बाय बाय।